नमस्कार आप देख रहे हैं लाइफ 24 बिहार आई लेजर टालते हैं इसकी बड़ी खबर पर ग्रामिन विकास मंत्री श्रवन कुमार ने गुलाम रसूल बलियावी के सेना पर दिये गए भायान पर कहा की पार्टि के सर्मुमान्य नेता ने पूरे मामले पर संग्यान लिया है और पार्टि पूरे मामले को देख रही है उपेंदर कुश्वाहा के द्वारा उनकी 19 और 20 फरररी को बुलाई गई बैठक पर श्रवन कुमार ने कहा कि कोई भी देखती पार्टी में रहकर पार्टी विरोधी काम करता है तो पार्टी उस पर संग्यान लेती है और आने वाले दिनों में इसका पता सल जाएगा अमेशाहा के बिहार दोरे पर श्रमन कुमार ने कहा कि नफरत फैलाने नहीं आए भार्टी जनता पार्टी के पास से अगर मंतिर और मस्जिद हटा दे तो उनके पास कोई मुद्दा नहीं बचा है और उने सीधे तोर पर भार्टी जनता पार्टी पर नफरत फैलाने का आरोप लगाते हुए राजनीती करने का आरोप लगाया है आज बहुत कम भीड़ है काब आज आज बहुत कम भीड़ है काब आज बाहर थे आप भी बोलिएगा उनके खिलाप ताप पर भी रेड़ होगा जो लोग खिलाप बोल रहे हैं जो लोग सतता को उजागर कर रहे हैं जो भी भारतिय जनता पार्टी से जुड़े नेताओं के खिलाप और उनकी सतता को परशारित और परशारित कर रहे हैं जानकारी प्रवलिक डॉमेन में दे रहे हैं उनके खिलाप इस तरह की कारवाई कोई नहीं नहीं है, हर दिन हो रहा है और ये बदले की भावना से काम कर रहे हैं लेकिन अब ज्यादा दिन नहीं बचा है दो हजार चोबिस में जब सफाया होगा तब इनको पता चलेगा कि लोगों पर गलत ढंग से कारवाई करने का नतीजा क्या होता है म Keyser Patent मुंद्रा गांदी ने भी उड़ान के बिसमारmış छाट बाकिया है मैं तो बायड किया था तो उनको खामयाजा भुगतना पड़ा जो लोग गलत काम करेंगे उसका खामयाजा उनको भुगतड़ना पड़ेगा ओर देश की जनता सब देख रही है जब आपको मौका मिला तो अच्छा काम करना चाहिए, नेक काम करना चाहिए, परगती का काम करना चाहिए, विकास का काम करना चाहिए, नफरत को खतम करना चाहिए, प्रेम और भाईचारा पैदा करना चाहिए, उसके बजाए आप नफरत पहला रहे हैं और नफरत की दिवा ख़ड़ा कर रहे हैं तो आने वाले 24 में आपको इसका खामिया जा भुगतना पड़ेगा देश की जनता सब समझ चुकी है 24 में भाजबा मुक्त भारत जब हो जाएगा उसके बाद इनके नेताओं को पता चलेगा खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी है एक बड़ी खबर के साथ